हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल Reet Designs में। तो आज हम प्लाजो पैंट की मोरी का एक बहुत ही ब्यूटीफुल डिज़ाइन रेडी करेंगे, जिसे हम लेस और पिंटेक्स के साथ रेडी करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने ये दो पट्टियाँ कट की हैं। एक मैंने लगभग चार इंच की कट की है और एक दो इंच की कट की है। और लेंथ में आप उतनी ले लें जितनी आपकी प्लाजो पैंट की मोरी है। तो चलिए पहले हम इनको रेडी कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको प्लाजो पैंट का बताऊंगी। पहले हम छोटी वाली पट्टी को रेडी करेंगे। तो इसके दोनों साइड पे हमें ये वाली लेस लेनी है। आप भी कोई दो किनारी वाली लेस यूज़ कर सकते हो इसके साथ। तो ये हमारी कॉटन की प्लाजो पैंट है, इसलिए हम कॉटन वाली ही लेसेज यूज़ करेंगे इसके ऊपर। तो लेस को हम ऐसे रख के इसके ऊपर स्टिच करेंगे किनारी की सिलाई के साथ। तो अगर आप इसमें और ज़्यादा फिनिशिंग चाहते हो तो आप अपने फैब्रिक को दोनों साइडों से इंटरलॉक भी कर सकते हो, अगर आपके पास इंटरलॉक मशीन है तो। तो ये देखिए मैंने इसको दोनों साइडों से इंटरलॉक कर लिया है और यहाँ पे हमें फैब्रिक को सीधा करके रखना है और लेस को ऐसे उल्टा करके इसके ऊपर रखेंगे और यहाँ किनारी की सिलाई के साथ लेस को स्टिच कर देंगे। तो पहले हमें लेस को एक साइड पे ऐसे स्टिच कर लेना है। तो ये देखिए अब एक साइड पे हो गई है और दूसरी साइड पे भी हम लेस को ऐसे ही सीधा सीधा स्टिच कर लेंगे। तो ऐसे देखिए दोनों साइडों पे हमने लेस को स्टिच कर लिया है। अब हमने क्या करना, लेस को खोल देना इस तरीके से। दोनों दूसरी साइड से भी हम लेस को खोल देंगे और यहाँ पे एक एक पैर की सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए दोनों साइडों पे मैंने पैर पैर की सिलाई लगा ली है और देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है। तो इधर से भी पीछे से भी देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है। तो अब हम इसको साइड में करते हैं और इसके साथ जो बड़ी पट्टी हमने ली थी चार इंच की, अब हम इसको रेडी कर लेते हैं। तो इस पर हमें पिंटेक्स की सिलाइयाँ लगानी है। तो इसको ऐसे उल्टा करके रख लेंगे और इसको ऐसे फोल्ड करेंगे हम। बिल्कुल सीधा सीधा आपने फोल्ड करना है। और ये मैंने एक इंच फोल्ड किया है फैब्रिक को ऊपर की तरफ और यहाँ पे किनारे की सिलाई लगा देंगे। आप यहाँ पे ये ध्यान में रखें आपका फैब्रिक जो है वो बिल्कुल सीधा होना चाहिए और ये सिलाई बिल्कुल किनारे की होनी चाहिए, तभी अच्छी लगेंगी पिंटेक्स डली हुई। तो ये देखिए एक सिलाई हमारी पिंटेक्स की लग चुकी है और देखिए खोलने के बाद ये ऐसे आ जाएगी। तो अब हमने दूसरी सिलाई लगानी है, फिर से फैब्रिक को ऐसे उल्टा करके रखेंगे और इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे। तो आप जितना भी गैप देना चाहो उतना दे सकते हो, मैं आधे पौने इंच का दे रही हूँ और यहाँ पे भी किनारे की सिलाई लगा लूँगी। तो ये देखिए दोनों सिलाइयाँ मैंने लगा ली हैं और बिल्कुल किनारे की सिलाई मैं लगा रही हूँ। ये दोनों ऐसे आ जाएंगी। तो अब हमने एक और पिंटेक्स डालनी है, बिल्कुल इसके साथ ही सेम गैप लेंगे हम और ऐसे ही फैब्रिक को फोल्ड कर लेंगे और यहाँ पे भी सिलाई लगा देंगे। तो ऐसे हमारी ये तीन पिंटेक्स लग चुकी हैं और देखिए कितनी ब्यूटीफुल लग रही है। मैंने इसको प्रेस के साथ बिठा भी लिया है। तो अब हमने क्या करना है, ये किनारी वाली लेस इस पर स्टिच करनी है। अगर आपके पास ऐसी लेसेस में से कोई भी वैरायटी है किनारी वाली लेस की तो आप कोई भी इस पर यूज़ कर सकते हो। तो लेस को ऐसे उल्टा करके रखेंगे इसकी सीधी वाली साइड की तरफ, फैब्रिक को सीधा करके और लेस को उल्टा करके, और यहाँ पे किनारी को दबाते हुए एक सिलाई लगा लेंगे।
तो ऐसे हमने ये वाली लेस को भी स्टिच कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको ऐसे नीचे की तरफ कर देंगे और यहाँ पे ऊपर की तरफ पैर की सिलाई लगा देंगे। पैर की सिलाई लगाने से क्या होता है, ये जो फैब्रिक है ना पीछे वाला, ये उठता नहीं है और पीछे से भी अच्छी फिनिशिंग आती है। तो ये देखिए दोनों बॉर्डर हमारे ये रेडी हो चुके हैं। अब हमने इन दोनों बॉर्डर्स को आपस में स्टिच करना है। तो वो कैसे करेंगे, ये बड़े वाले बॉर्डर की सीधी साइड और इसको ऐसे छोटे वाले बॉर्डर को उल्टा करके रखेंगे और यहाँ पे लेस के किनारे किनारे सिलाई लगा देंगे। तो ऐसे ये दोनों बॉर्डर आपस में स्टिच हो चुके हैं। अब हम इसको खोल देंगे और यहाँ पे भी एक एक पैर की सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए पैर की सिलाई लगने के बाद ये देखिए कितना ब्यूटीफुल बॉर्डर हमारा ये रेडी हो चुका है। तो अब हमने इसको अपनी पैंट पे स्टिच करना है। उससे पहले हम चेक कर लेते हैं कि इसकी कितनी लेंथ रेडी हुई है। तो ये देखिए लगभग छः इंच ये रेडी हुआ है। तो आप पैंट को पाँच या साढ़े पाँच इंच कम कम ही कट कीजिए, क्योंकि ये वाला जो बॉर्डर है पैंट पे बढ़ता लगता है, इसलिए हम इसको पैंट को कम ही कट करेंगे जितना हमारा बॉर्डर रेडी हुआ है। तो ये मेरी प्लाजो पैंट की मोरी है और इसको मैंने रेडी कर लिया है और इसको मैंने पाँच इंच कम ही कट किया था। तो अब हमने इस पर भी पिंटेक्स डालनी है, बिल्कुल किनारी की सिलाई जैसी। तो अब हम इसको उल्टा करके रख लेते हैं और इसको भी वैसे ही फोल्ड करेंगे एक इंच और यहाँ पे बिल्कुल किनारे की सिलाई से पिंटेक्स डाल देंगे। तो एक पिंटेक्स हमारी लग चुकी है। अब हमने एक और पिंटेक्स डालनी है। तो हम जितना नीचे वाले बॉर्डर में गैप लिया था पिंटेक्स में उतना ही गैप लेंगे यहाँ पे भी और एक और पिंटेक्स डाल लेंगे। तो जो पैंट की मोरी पे हमने पिंटेक्स डाली थी मैंने उसको भी प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लिया है। अब हमने ये वाले बॉर्डर को इसके ऊपर स्टिच करना है। तो बॉर्डर को ऐसे उल्टा करके रखेंगे और पैंट की सीधी साइड लेंगे और यहाँ पे ऐसे लेस को रखते हुए किनारे की सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए ये बॉर्डर हमारा पैंट के ऊपर स्टिच हो चुका है और इसको ऐसे नीचे की तरफ कर देंगे। तो ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है ये पैंट पे स्टिच हुआ हुआ। तो फ्रेंड्स ऐसे डिज़ाइन आपने रेडीमेड पैंट्स पे देखे होंगे तो कितने अच्छे लगते हैं ये, और आजकल समर्स में काफ़ी ट्रेंडी भी है। तो मैंने आपको कितनी आसानी से घर पे ही बनाना बता दिया है, तो आप भी अपनी पैंट्स को ऐसे ही डिज़ाइनर लुक दे सकते हैं। तो चलिए अब हम इसको फिटिंग की सिलाई लगाते हैं। तो आप अपने अकॉर्डिंग जितनी भी इसकी मोरी रखना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग सिलाई लगा सकते हैं। तो रेडी होने के बाद ये होगी इसकी फाइनल लुक। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो और डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.